वैश्विक महामारी कोरोना ने जहां हजारों लोगों के रोजगार छीन लिए हैं, ऐसे में Dhanbad के सैकड़ों लोग अब अपनी जीविका नगर निगम द्वारा गिराए गए कचड़े में तलाश रहे हैं। एक और इन्हें यह डर भी सता रहा है कि कोरोना महामारी विकराल रूप ले रहा है, ऐसे में इनकी जान भी जा सकती है, लेकिन कचड़े से जीविका चलाने को ये लोग मजबूर है। ये लोग कचड़े से प्लास्टिक चुनकर उसे कचरा गोदाम में ले जाकर बेचते हैं और अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। वहीं जब लगातार संवाददाता ने इनसे बात की तो इन्होंने कहा कि पेट की आग बुझाने के लिए किसी भी चीज से डर नहीं लगता। लोगों का कहना है कि भले ही सरकार गरीबों को चावल, गेहूं और नमक दे रही है, लेकिन अन्य जरूरतें कैसे पूरी होंगी।
केसरी देवी।
ये क्या कर रहे हैं यहाँ पर इतना कचरा में?
कचरा में वही चुनते हैं, पॉलिथीन तोलिथीन और शीशी बोतल वही बेच के अपना घर चलाते हैं। बाल बच्चे।
इस कोरोना काल में इतना मतलब भयावह स्थिति है,
हरदम कोरोना चल रहा है तो गरीब आदमी के कहीं रोजगार नहीं है, यही करके न खा रहे हैं, बाल बच्चा पोस रहे हैं।
डर नहीं लगता इसमें मतलब कि बीमारी हो जाएगा?
की होगा नहीं होगा जी, पेट के चलते डर नहीं लगता है, क्या करें, यही सोच कुछ भी कर सकते हैं।
पेट के चलते कुछ भी कर सकते हैं। करण, ये यहाँ क्या कर रहे हो इस कचड़े के अंबार पर?
इस कचड़े में तो बहुत दिन से अगर कचरा नहीं चुनेंगे तो फिर खाएंगे क्या? मजबूरी है, काम उम नहीं मिल रहा तो इसलिए चुनना पड़ रहा है।
कोरोना काल में डर नहीं लग रहा है ये जो स्थिति है अभी?
पैसा रहता तो हम लोग यहाँ काम करते। क्या करिए, भूख लगता, पेट फैमिली है।
किसी ने सच ही कहा है कि पेट की आग जो होती है वो काफ़ी भयानक होती है, उसके लिए लोग कुछ भी कर गुजरते हैं। मैं ये इसलिए नहीं कर रहा हूँ, आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं लोग किस तरह Dhanbad नगर निगम द्वारा गिराए गए कचड़े के अंबार से दो वक्त की रोजी रोटी की तलाश कर रहे हैं। इस भयानक महामारी के वक्त सैकड़ों लोग आकर इस कचड़े के अंबार से रोजी की तलाश करते हैं और शाम के वक्त उसे बेचकर अपना घर परिवार चलाते हैं। Dhanbad से lagatarnews के लिए रंजीत सिंह की रिपोर्ट।
news अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।